रविवार को गुजरात के गांधीनगर में 69वें फिल्मफेयर अवार्ड का आयोजन हुआ था। इस बार करण जौहर और मनीष पॉल ने शो को होस्ट किया। वहीं वरुण धवन, जाह्नवी कपूर और करीना कपूर खान जैसी कई सेलेब्स ने अपने परफॉर्मेंस से समा बांध दिया। तो आइए जानते हैं कि इस साल किसने किस कैटेगरी में अवार्ड जीता। इन सब के बीच AliaBhatt और RanbirKapoor को अवार्ड फंक्शन में एनिमल के पॉपुलर गाने जमाल कुडू पर जमकर डांस करते देखा गया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी viral हो रहा है। बता दें, 69वें फिल्मफेयर अवार्ड की घोषणा हो चुकी है। एनिमल के लिए RanbirKapoor को बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला, जबकि AliaBhatt को रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड मिला। इसके साथ ही विक्रांत मैसी की फिल्म 12th fail इस साल की बेस्ट फिल्म बनी, इसे बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला। इसके साथ ही 12th fail के लिए विधु विनोद चोपड़ा को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला। 12th fail ने फिल्म जवान, रॉकी और रानी की प्रेम कहानी, ओ my God 2 और पठान जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों को मात देकर बेस्ट फिल्म का अवार्ड अपने नाम किया। बता दें कि इस फिल्म में विक्रांत मैसी ने शानदार एक्टिंग की है। बेस्ट डायरेक्टर की लिस्ट में जो नॉमिनेटेड थे वो थे Amit Rai film oh my God के लिए, एटली फिल्म जवान के लिए नॉमिनेटेड थे, सिद्धार्थ आनंद को पठान के लिए नॉमिनेट किया गया था और करण जौहर को फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए। लेकिन इन सबको पीछे छोड़कर विधु विनोद चोपड़ा को 12th fail के लिए इस साल का बेस्ट डायरेक्टर घोषित किया गया। इस तरह फिल्म 12th fail को दो अवार्ड मिले, पहला डायरेक्टर को और दूसरा विक्रांत मैसी को। बेस्ट एक्टर की कैटेगरी की बात करें तो RanbirKapoor के साथ शाहरुख खान का नाम शामिल था। उनकी डंकी और जवान दो फिल्मों के लिए उन्हें नॉमिनेट किया गया था। इसके साथ ही विक्की कौशल को सैम बहादुर के लिए और रणवीर सिंह को रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए नॉमिनेट किया गया था और सनी देओल को फिल्म गदर 2 के लिए नॉमिनेट किया गया था। बट श्योरली RanbirKapoor को फिल्म एनिमल के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया। बेस्ट एक्ट्रेस की कैटेगरी की बात करें तो बेस्ट एक्ट्रेस की लिस्ट में आलिया का मुकाबला Rani Mukherjee for Mrs Chatterjee versus Norway, Bhumi Pednekar thank you for coming के लिए नॉमिनेटेड थी, दीपिका पादुकोण पठान के लिए, कियारा आडवाणी सत्य प्रेम की कथा के लिए और तापसी पन्नू डंकी के लिए नॉमिनेटेड थी। बट AliaBhatt को रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला। वहीं विक्की कौशल को फिल्म डंकी के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का फिल्मफेयर अवार्ड मिला है। शबाना आजमी को फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी में सपोर्टिंग रोल के लिए अवार्ड मिला। एनिमल का सुपरहिट गाना अर्जन वेली के लिए भूपिंदर बब्बल को बेस्ट प्लेबैक सिंगर का पुरस्कार दिया गया। दी गई जानकारी पसंद आई हो तो हमारे चैनल khabri tukda को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।